अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. आज हम देखने वाले हैं Veg pizza, बच्चों की फेवरेट डिश without oven घर पे कैसे बनाएं। हम इसका बेस भी घर पे बनाने वाले हैं, तो मेरे स्टाइल में ज़रूर बनाइएगा, ज़रूर ये रेसिपी को शेयर कीजिएगा और ये रेसिपी को स्किप मत कीजिए क्योंकि इसमें छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स बताए हैं। तो प्लीज़ ये रेसिपी को पूरी फॉलो कीजिए, बिना स्किप करे करे पूरी रेसिपी को शेयर लाइक कर दीजिए, मेरे रेसिपी को शेयर कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। और हम लोग बनाएंगे मेरे स्टाइल में Veg pizza, अपने हर बच्चों की फेवरेट। देखते हैं कि इसको हम कैसे बनाते हैं। तो इससे पहले मैंने लिया है एक बाउल, मैंने पानी को अच्छे से बॉईल होने दी रखा था, तो मेरा पानी गर्म हो चुका है। मैंने एक कप पानी लिया है। ये बाउल में हम लोग इसमें पानी ऐड कर लेंगे और हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून शुगर। मैं दो pizza बनाने वाली हूँ, मैदे के मैदे के आटे, गेहूँ के आटे से, maida यूज़ नहीं करने वाली हूँ। तो मैंने इसके अंदर दो टेबलस्पून शुगर डाला है और चुटकी भर नमक, नमक कम डालिएगा। बस अभी हमें ये शुगर को मेल्ट करना है पानी में और नमक को भी। इसको हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे। और हमारा पानी गर्म है, अभी भी गुनगुना पानी लीजिएगा। पहले गर्म था, अभी थोड़ा सा गुनगुना हो गया, इसका टेम्परेचर डाउन हो चुका है। इस स्टेज पे हम लोग ऐड करेंगे दो टेबलस्पून ईस्ट। ईस्ट आपको कहीं भी मिल जाएगी जनरल स्टोर पे। अगर आप ईस्ट नहीं डालना चाहते तो इस स्टेज पे दो टेबलस्पून बेकिंग सोडा और एक टेबलस्पून बेकिंग पाउडर डालिएगा, इससे भी आपका pizza सेम बनेगा। और इस डाल के हमें इसे मिक्स कर लेना है, गुठलियाँ आने नहीं देना है। इसे अच्छे से स्टर करते हुए, अच्छे से इसकी गुठलियाँ ख़त्म करते हुए मिक्स कर लीजिए। एक बार ये अच्छे से मिक्स हो जाए, फिर इसे हम लोग टेन मिनट्स के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ढककर, ताकि ये फूल जाए। जब हमारी फूल जाएगी तो फिर हम आगे की प्रोसेस करेंगे। तो दस मिनट हो चुकी है, देखिए हमारी इस पूरी तरह ऊपर से फूल के ऊपर आई है। अभी जस्ट हमें वापस इसे एक बार स्टर करना है और अभी हम इसका डो लगा देंगे। तो डो लगाने के लिए मैंने maida यूज़ नहीं किया है, आप चाहे तो maida यूज़ कर सकते हैं। तो ये दो कप भर के हमारा गेहूं का आटा है, जिससे हम रोटी बनाते हैं, वो मैंने मिक्स नहीं किया है, पूरा गेहूं का आटा लिया है। बस इसमें ही हमें धीरे धीरे अच्छे से हमारा ईस्ट मिक्स कर लेना है। और अभी हमें इसे और अच्छे से मिक्स करते हुए एक डो बना लेना है। पहले मिक्स करके देखिए इसमें और पानी की ज़रूरत है क्या। आप पानी ऐड कर सकते हैं या तो आप दूध भी ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें एक टेबलस्पून ऑयल भी ऐड करूँगी ताकि हमारा आटा अच्छा स्मूथ हो। बस अभी मैं जैसा हम रोटी के लिए आटा गूंदते हैं वैसा आटा गूंद लूँगी।
मिक्स करते हुए अच्छे से ऑयल और हमारा ईस्ट आटे में मिक्स हो जाए। बस हमें ऐसे ही अच्छे से मिक्स करना है। जैसा हम रोटी के लिए आटा गूंदते हैं उसी तरह से आटा गूंदना है। थोड़ा ये पतला होगा तो भी चलेगा। बस हमें इसे अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसे अच्छे से गूंद लेना है। इसे हम लोग पानी थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और इसे अच्छे से गूंद लेंगे। मेरा डो रेडी हो चुका है, मैंने गूंद लिया है। देखिए मेरा गो एकदम सॉफ्ट बना है, हार्ड नहीं करना है। सॉफ्ट बना के इसे आप ऐसे ही इसी बर्तन में हम छोड़ेंगे, रेस्ट होने देंगे इसे। तो ज़रा इसे अच्छे से मसलते हुए इसे सॉफ्ट सा गूंद लीजिए। इसे ऐसे डो लगा के इसमें ऑयल लगाएंगे। ऑयल हमें आटे को भी लगाना है अच्छे से और इसके नीचे वाले बर्तन को भी लगाना है ताकि ये चिपके नहीं। और इसे हमें ऐसे मसलते हुए ऑयल लगाते हुए मिक्स करके बर्तन को भी ऑयल लगा दीजिए और आटे को भी ऑयल लगा के इस गूंदे हुए आटे को इस कदर से इसका एक बॉल बना के हमें इसे आटे में, इसे इसी में बर्तन में रेस्ट होने के लिए रखना है। आप चाहे तो एक घंटा रख सकते हैं या minimum thirty minutes, thirty to forty minutes इसे रेस्ट होने दीजिए, या तो फिर अगर आपके पास टाइम है तो एक घंटा रखिए। ये रेस्ट होता है तब तक हम आगे की प्रोसेस कर लेते हैं। मैं pizza बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने ली है एक प्याज, एक टमाटो, तीन शिमला मिर्च। इसके जगह पे आप दूसरे वेजेस भी डाल सकते हैं। ये pizza सॉस है, ये मोज़रेला चीज़ है, ये टोमेटो केचप लिया है मैंने, शेजवान चटनी ली है मैंने, और आप मियोनीज़ भी ली है। मियोनीज़ की रेसिपी अगर आपको चाहिए होगी तो कमेंट्स कर दीजिएगा, मैं होममेड मेयोनीज़ भी आपको बता दूंगी। तो और मैंने आप ये मैंने बाज़ार के लिए, पर अगर आपको होममेड चाहिए होगी वेज या नॉन वेज बता दीजिएगा, मैं अपलोड कर दूंगी। ये pizza हर्ब है, मिक्स हर्ब, और ये हमारे चिली फ्लेक्स है। तो अभी हमने इसकी प्रिपरेशन कर लेते हैं। मैंने चीज़ को ग्रेट कर लिया है, वेजिस को कट किए कर लिया है, स्लाइस किया है मैंने पतले पतले स्लाइसेस। आप क्यूब्स भी, क्यूब में भी कट कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। मैंने थिन स्लाइसेस कर लिए हैं। अभी हमारे पास oven नहीं है तो हम घर का oven बनाएंगे। एक कढ़ाई ले लीजिए, ऐसा स्टैंड होगा आपके घर में, स्टैंड रख दीजिए और इसे अभी हमें प्री हीट करना है और ढक्कन ढकिए कि ताकि इसकी जो स्टीम है वो बाहर ना आ सके। तो मैं इससे अभी प्री हीट कर लूँगी गैस चालू रख के। और अभी हमारे आटे के पास चलते हैं। तो मैंने एक बटर पेपर लिया है और ऐसी एक पतली सी प्लेट लीजिएगा जो हम स्टैंड पे रख सके। और बेटर, बटर पेपर मैंने उसी के ही शेप का कट कर लिया है। हमारे आटे को मैंने थर्टी मिनट रखा था, देखिए सॉफ्ट हो चुका है। बस अभी हमें इसे और गूंदना है, इसे हमें स्ट्रेच करना है। जितना आप इसे स्ट्रेच करोगे आपका जो pizza है उतना ही अच्छा बनेगा, pizza बेस आपका उतना ही अच्छा बनेगा। आप इसके जगह पे maida भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने गेहूं का आटा यूज़ किया है। आप ऐसे ही कोई सरफेस पे या बस इसे ऐसे स्ट्रेच करते हुए एक पाँच से दस मिनट गूंद लीजिए। अच्छे से गूंद लेना है इसे।
इसे ऐसे स्ट्रेच करना है ताकि इसका ग्लूटेन फ्री हो जाए और हम इसे स्ट्रेच करके अच्छे से गूंद सके और हमारा जो आटा है वो थोड़ा लूज़ हो जाए। तो इसे ऐसे स्ट्रेच करते हुए 10 मिनट तक गूंदिएगा ज़रूर। इससे हमारा pizza वो का बेस जो है वो बहुत अच्छा बनेगा और आपके बच्चों को पता भी नहीं चलेगा कि हमने इन्हें मैदे के जगह पे हेल्दी Veg pizza खिलाया है। बस अभी इसे हम ऐसे ही कर देंगे और इसके हम लोग दो बॉल बना लेंगे। अभी इसके मैंने दो बॉल बना लिया, उसमें से मैंने एक बॉल अपने हाथों पे ले लिया है। इसे ऐसे हाथे, हाथों से थोड़ा सा हम फैला लेंगे। इसे थोड़ा सा गोल गोल करके फैला लेना है। आप हाथ पे भी बना सकते हैं, या आपको अगर ऐसे नहीं जम रहा है तो आप इसे बेल भी सकते हैं। जो हमने बटर पेपर रखा था बस उसी के ऊपर हम लोग इसे ऐसे फैला लेंगे। इसकी जो बीच की जो परत है थोड़ी सी पतली रखिएगा और साइड में थोड़ा सा मोटा कर लीजिए और इसे धीरे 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 पूरी प्लेट के प्लेट में ऐसे हम लोग ने फैला लेना है। और फैलाने के बाद हमें देखिए मैंने साइड की जो किनारे मोटी रखी है और बीच में पतला किया है। और फोक के हिसाब से आप फोक में से इसे छेद कर लीजिए ऐसे, ताकि इसके एयर पास हो सके और हमारा pizza है पूरा इवनली बेक हो सके। तो ये एक बार ये करने के बाद हमें स्टेप करने के बाद इसके ऊपर हमने अभी सॉसेस लगाने हैं। सबसे पहले मैं ऐड करूँगी pizza सॉस। इसे अच्छे से पूरी तरह से पूरे इसमें फैला लीजिए, एक ही चम्मच लिया है मैंने। इसके बाद हम ऐड करेंगे एक चम्मच हमारा केचप। केचप को भी हम लोग ऐसे साइड साइड से पूरी अच्छे से मिक्स करके फैला लेंगे, स्प्रेड कर लीजिए चारों तरफ से। अभी और ऐड करेंगे हम लोग हमारी मियोनीज़, एक चम्मच मियोनीज़ ऐड कीजिएगा, उसे भी हम लोग फैला लेंगे अच्छे से, स्प्रेड कर लेंगे अच्छे से चारों तरफ से। इसे अच्छे से स्प्रेड कर लीजिएगा चारों तरफ। बस एक बार ये सॉसेस से स्प्रेड हो जाए तो अभी हम ऐड करेंगे हमारे वेजीज जो हमने थिन स्लाइसेस करके रखे थे, बस उसी को ही अभी हमें इसमें डेकोरेट करते हुए लगा दीजिए। ये टोमेटो मैंने स्लाइस किए थे, थोड़ा सा हम इसे डेकोरेट करेंगे ताकि हमारे बच्चे खुश हो जाए देख के और उन्हें लगे कि हमने घर में नहीं बनाया, बाहर से लाया है। आप इसमें स्वीट कॉर्न भी ऐड कर सकते हैं और आप इसमें ऑलिव्स भी ऐड कर सकते हैं। मेरे बच्चों को ऑलिव्स और स्वीट कॉर्न का टेस्ट इतना पसंद नहीं आता है तो इसीलिए मैंने कम वेजेस डाले हैं। अभी मैं इसके अंदर डालूंगी प्याज और इसे मैं अच्छे से डेकोरेट कर लूँगी।
इसे चारों तरफ राउंड शेप में, सर्कल शेप में हम लोग इसे ऐसे डेकोरेट कर लेंगे अच्छे से, ताकि ये दिखने में भी अच्छे दिखे और टेस्टी भी लगे। अभी हम ऐड करेंगे इसके ऊपर हमारा जो ग्रेटेड चीज़ है वो इसमें ऐड करेंगे। चीज़ आपके हिसाब से डालिएगा, ज़्यादा या कम, आपके बच्चे जैसे खाते हो। मेरे बच्चों को चीज़ ज़रा ज़्यादा पसंद है तो मैं इसमें चीज़ ज़्यादा ऐड करूँगी। चीज़ को भी चारों तरफ से फैला लीजिए अच्छे से। और जो हमने प्री हीट किया था oven, बस उसमें हमें इसे रख देना है। प्री हीट के लिए 10 मिनट पहले प्री हीट कीजिएगा। हमारा गैस चालू है, हमारी उसमें स्टीम बन चुकी है, वो ऑलरेडी प्री हीट हो चुका है। तो बस इस, और इसके ऊपर भी हम थोड़े से वेजेस डालेंगे डेकोरेशन के लिए। बस इसी हिसाब से ऐसे करके हम लोग इसे बेक करने छोड़ देंगे, ताकि हमारे बच्चे वेजेस भी खाएँ और pizza उनके पसंद हो जाए और उनको पसंद भी आ जाए। इसलिए हमने maida नहीं यूज़ किया है, गेहूँ का आटा यूज़ किया है। आप रेडीमेड बेस भी ला सकते हैं, नो प्रॉब्लम। बस अभी मैं इसे हमारे प्री हीट किए हुए oven में रख दूँगी। ये देखिए हमारी कढ़ाई गर्म है। बस इसे अभी हमें 10 मिनट्स हाई फ्लेम पे और 5 मिनट्स मीडियम फ्लेम पे रखना है। और हमारा pizza ये रेडी होता है तब तक हम दूसरा ट्राई करते हैं। मैंने एक पैन लिया है, तवा। आप कोई भी नॉन स्टिक पैन लीजिएगा। मेरा पैन थोड़ा सा पुराना हो चुका है इसलिए ऐसे दिख रहा है। अभी बस इसे भी हम लोग ऑयल लगा देंगे नीचे बेस पे, ताकि हमारा pizza डिश आउट करते वक्त अच्छे से निकले। इसे भी ऐसे ही उंगली के ही हेल्प से हमें फैला लेना है अच्छे से। पूरे पैन में फैला लीजिए, अच्छे से फैला लीजिए और नीचे ऑयल डालिएगा ताकि यह हमारे नीचे चिटके नहीं। बस इसे हमने गरम नहीं किया है, बस हम ऐसे ही कर लेंगे, इसे फैला लेंगे अच्छे से। ये जब चारों तरफ से फैल जाएगा, पूरा गोल होने तक फैला लीजिए। पैन में जितना गोल होता है, बीच में का हिस्सा थोड़ा पतला रखिएगा, साइड में थोड़ा मोटा रखेंगे तो भी चलेगा। ऐसे फैलाने के बाद इसे फिर से हम लोग फोक से, इसमें भी हम लोग फोक से इसको हम छेद कर लेंगे। फोक से पूरे इसके अंदर छेद करके इसमें, क्योंकि एयर पास हो जाए और इवनली पक जाए, बस इसलिए मैंने बीच-बीच में फोक से इसे ऐसे छेद कर लिए हैं। आप भी इसको ऐसे ज़रूर कीजिएगा ताकि ये इवनली पक जाए और इसमें ऊपर तक एयर आए। बस मैंने जो साइड की किनार रखी है, मैं उसमें भी अभी चीज़ ऐड करूँगी, क्योंकि ताकि उधर भी लो, जैसे हम लोग को रेडीमेड pizza लाते हैं तो वहाँ भी चीज़ होती है ना, उस हिसाब से मैं कर रही हूँ। बस हम चारों तरफ से गोल जितना भी राउंड शेप है उसमें हम लोग चीज़ भर देंगे।
ये चीज़ हम लोग डाल के ऊपर से जो हम लोग pizza को फोल्ड कर देंगे इस कदर, ताकि इसकी एक रिंग बन जाए और जब हम कट करेंगे तो ये भी हमारा चीज़ निकलेगा, मोज़रेला चीज़ हमारी। बस अभी हम इसे ऐसे फोल्ड करते हुए फोल्ड कर देंगे ऐसे तीन, पूरी तरह राउंड शेप में। बस इतना ही करना है। अभी और अंदर में हम लोग इसे ऐसे दबा लेंगे अच्छी तरह से ताकि चीज़ हमारी बाहर ना निकले। बस। और अभी हम लोग ऐड करेंगे हमारे सॉसेस। इसमें भी, इसमें मैं शेजवान चिली, क्योंकि मेरे बड़े बच्चे के लिए बना रही हूँ तो मैंने इसमें शेजवान चटनी डाली है, उसे ये टेस्ट बहुत पसंद आता है। तो मैंने एक चम्मच शेजवान चटनी ली है, उसको हम लोग चारों तरफ से स्प्रेड कर लेंगे अच्छे से। शेजवान चटनी हमारी स्प्रेड हो चुकी है। इसके अंदर मैंने ऐड किया है ची pizza सॉस। आप आपके हिसाब से सॉसेस ऐड कीजिएगा, आपको जो पसंद है, जो आपको बेस उसकी टॉपिंग पसंद है वो आप उस हिसाब से करिएगा। एक चम्मच ऐड करूँगी मैं मेयोनीज़। मेयोनीज़ को भी हम लोग अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। सब सॉस, क्योंकि सॉसेस जितनी डालेंगे उतना अच्छा लगेगा। आप इसमें मस्टर्ड सॉस भी डाल सकते हैं, मैंने इसमें डाला है, और एक चम्मच हमारा केचप। जो सॉसेस आपके पास अवेलेबल होंगी वो डालिएगा, जो आपको पसंद होगी वो डालिएगा, जिसमें आपके बच्चे खुश होते हैं वो डालिएगा, ज़रूर डालिएगा। बस अभी ये सॉसेस स्प्रेड हो चुके हैं। अभी हम इसे भी वेजीज से डेकोरेट कर लेंगे। राउंड शेप में पूरा मैं डेकोरेट कर लूँगी वेजीज इसके अंदर, और इसमें भी हम लोग पूरे वेजीज लोड कर देंगे ताकि हमारे बच्चों को पसंद भी आए और दिखने में भी अच्छा दिखे और हमारे बच्चे खुश भी हो जाए। तो आप आपके हिसाब से करिएगा, इसकी जगह पे आप क्यूब्स करके भी डेकोरेट कर सकते हैं। तो बस अभी मैं बाकी के वेजीज भी डाल दूँगी। ये शिमला मिर्च डाली है मैंने। शिमला मिर्च के बाद हम लोग ऐड करेंगे हमारे टमाटोज़। टमाटोज़ भी हम लोग ऐसे राउंड सर्कल में हम लोग रखेंगे। इसमें आप नॉनवेज भी डाल सकते हैं, इसमें पनीर भी डाल सकते हैं, या आपके जो वेजेस आपके बच्चे नहीं खाते वो भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं, ताकि आपके बच्चे pizza खा, pizza के नाम से वेजेस तो भी खाएंगे। तो इस हिसाब से बनाइएगा कि आपके बच्चे जो चीज़ आपके, जो वेजेस आपके बच्चे नहीं खाते वो बच्चे भी खाएंगे। देखिए मैंने इसमें चीज़ ऐड कर दी है। अभी चीज़ ऐड करके इसे अभी हम बेक होने के लिए रख देंगे। इसे अभी हम, पर इसे हम जब रखेंगे तो इसे ढक्कन ढक के रखिएगा और ऐसा ढक्कन रखिए कि हाँ, इसके स्टीम बाहर नहीं आए।
तो 15 मिनट हो चुके थे। देखिए मेरा pizza रेडी है, लग रहा है ना डिलीशियस। तो मेरे स्टाइल में ज़रूर बनाइएगा, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा। अगर आपको पिज़-, pizza बेस नहीं बनाया तो रेडीमेड भी मिलता है, आप रेडीमेड भी बना ले लेके आ के बना सकते हैं। विदाउट oven हमारा pizza बेस घर पे विदाउट oven, देखिए स्पॉन्जी सा pizza और बेस भी हमारा अच्छा बना है, ऊपर टॉपिंग भी हमारी अच्छी है। तो बच्चों को ये ज़रूर दीजिए, बच्चे खुश हो जाएंगे आपका pizza देख के। और Veg pizza आपको सबको पसंद आया कि नहीं कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आप रेसिपी देखते हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे ऐसे ही सपोर्ट कीजिएगा। Thank you so much.